समबोधी मन की बात ने समबोधी रहाच्वे सीधा जैशूतिया हर समाज में खेल कुद का अपना महत्व होता है जब खेल खेले जाते हैं तो देखने वालों का बन भी उर्जा से भर जाता है खिलाडियों को नाम पहचान सम्मान बहुत सी चीज़े हम अनुभो करते हैं लेकिन कभी कभी इसके पीशे की बहुत सी बात ऐसी होती है जो खेल से भी बहुत बढ़कर के होती हैं बहुत बड़ी होती है मैं कश्मीर के एक बेटी हनाया निसार के बारे में बताना चाहता हूं जिसने कोरिया में कराटे चेंपियंशिप में गोल मिडल जीता है हनाया 12 साल की है और कश्मीर के अनंतनाग में रहती है हनाया ने महनर्त और लगन से कराटे का भ्यास किया उसकी बारिक्यों को जाना और स्वयम को साबित करके दिखाया मैं सभी देश वाश्यों की और से उसके उजवल भविश्क की कामना करता हूं हनाया को धेर सारी सुबकामनाएं और आशिर्वा वैसे ही 16 साल की एक बेटी रजनी के बारे में मिड पड़ा होगा रजनी ने जूनियर महिला मुक्यबाजी चेंपिंशिप में गोल मेडल जीता है जैसे ही रजनी ने पदक जीता बद तुरंत पास के एक दूद के स्टॉल पर गई और एक गिलास दूद पिया इसके बाद रजनी ने अपने पदक को एक कपड़े में और बैग में रख लिया अब आप सोच रहे होंगे कि रजनी ने एक गलाद दूद क्यों पिया उसने ऐसा अपने पीता जस्मेर सींजी के सम्मार में गिया जो पानी पत के एक स्टॉल पर लसी बेचते है रजनी ने बताया कि उनके पीता ने उसे यहां तक पहुंचाने मे बहुत त्याग किया है बहुत कष्ट जेले है जस्मेर सीं हर सुबह रजनी और उनके भाई बहनों के उठने से पहले ही काम पर चले जाते थे रजनी ने जब अपने पीता से बॉक्सिंग सिखने की इच्छा जताई तो पीता ने उसमें सभी संभव साधन जुटा कर उसका होस्ता बढ़ाया रजनी को मुक्यबाजी का अभ्यास पुराने ग्लोवस के साथ सुरू करना पड़ा क्योंकि उन दिनों उनके परिवार के आर्थिक स्थिती ठीक नहीं थी इतनी सारी बाधाओं के बाद भी रजनी ने हिम्मत नहीं हारी और मुक्यबाजी सिखती रही उ उसने सर्विया में भी एक पड़क जीता है मैं रजनी को शुपकामनाय और आशिवात देता हूं और रजनी का साथ देने और उसका उत्सा बढ़ाने के लिए उसके माता पिता जसमेर सिंजी और उशारानी जी को भी बथाई देता हूं इसी महीने पूने की एक बिस साल की बेटी वेदांगी कुलकरनी साइकल से दुनिया का चक्कर लगाने वाली सबसे तेज एशिया ही बन गई है वह एक सो उनसाट दिनों तक रोजाना लगभग तीन सो किलोमेटर साइकल चलाती थी आप कल्पना कर सकते हैं प्रती दीन तिन सो किलोमेटर साइकलिंग साइकल चलाने के प्रती उनका जुनून वाकई सरहानिया है क्या इस तरह की अचिवमेंट्स ऐसी सिध्धी के बारे में सुनकर हमें इंस्पिरेशन नहीं मिलती खास करके मेरे इवा मित्रों जब ऐसी घटनाय सुनते हैं तब हम भी कठिनाईयों के बीच कुछ कर गुजनने की प्रेणा पाते हैं अगर संकल्प में सामर्थ है हौसले बुलंद है तो रुकावटे खुद ही रुख जाती हैं कठिनाईया कभी रुकावट नहीं बन सकती हैं अनेग ऐसे उधान जब सुनते हैं तो हमें भी अपने जीवन में प्रतिपल एक नई प्रेणा मिलती हैं मेरे प्यारे देश्वासियों जनवरी में उमंग और उत्सा से भरे कई सारे त्योहार आने वाले हैं जैसे लोडी, पॉंगल, मकरसंक्रांती, उत्रायन, माग भीव, मागी इन पर्वत योहारों के अउसर पर पूरे भारत में कहीं पारमपारिक निर्त्यों का रंग दिखेगा तो कहीं फसल तयार होने की खुश्यों में लोडी जलाई जाएगी कहीं पर आस्मान में रंग बिरंगी पतंगे उर्ती हुई दिखेंगी तो कहीं मेले की छटा बिखरेगी तो कहीं खेलों में होड लगेगी तो कहीं एक दुसरे को तिलगुर खिलाये जाएगा लोग एक दुसरे को कहेंगे तिलगुर दिया और गोड़ गोड़ बोला इन सभी त्योहारों के नाम भले ही अलग अलग है लेकिन सब को बनाने की भावना एक है ये उत्सव कहीं न कहीं फसल और खेती वाड़ी से जुड़े हुए है किसान से जुड़े हुए है गाव से जुड़े हुए खेत खल्यान से जुड़े हुए है इसी दोरान सुर्य उत्तरायन होकर मकरदाश्य में प्रवेश करता है इसी के बाद से दिन धीरे धीरे बड़े होने लगते हैं और सर्दियों के फसलों की कटाई भी शुरू हो जाती है हमारे अन्रजादा किसान भाई बहनों को भी खुब खुब शुब कामना है विविद्यता में एक ता एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना की महक हमारे त्योहार अपने में समेटे हुई है हम देख सकते हैं कि हमारे पर्वत त्योहार प्रकृति से कितनी निकटता से जुड़े हुई है भारति ये संस्कृति में समाज और प्रकृति को अलग अलग नहीं माना जाता है यहां व्यक्ति और समस्टि एक ही है प्रकृति के साथ हमारे निकर समंद का एक अच्छा उदारण है त्योहारों पर आधारित कलेंडर इसमें वर्ष भर के परवत योहारों के साथ ही ग्रह नक्षत्रों का लेखा जोखा भी होता है इस पारमपारी कलेंडर से पता चलता है कि प्राकृतिक और खगोलिये गटनाओं के साथ हमारा समंद कितना पुराना है चंद्रमा और सूर्य की गति पर आधारित चंद्रम और सूर्य कलेंडर के नुसार परवत योहारों की तीथी निर्धारित होती है यह इस पर निर्भर करता है कि कौन किस कलेंडर को मानता है कैशित्रों में ग्रह नक्षत्रों की श्थिती के नुसार भी परवत योहार मनाए जाते हैं गुडी पड़वा, चेटी चन, उगादी इस सब जहां चंद्र कलेंडर के नुसार मनाये जाते हैं वहीं तमिल पुथांडू, विशू, बैशाक, बैसाकी, पोईला बैसाक, बिहू इस सभी पर्व सूर्य कलेंडर के आधार पर मनाये जाते हैं हमारे कई त्योहारों में नदियों और पानी को बचाने का भाव विशिष्ट रुप से समाहीद है चट पर्व नदियों तालावों में सूर्य की उपासना से जुड़ा हुआ है मकर सक्रांती पर भी लाखों करोडों लोग पवीत्र नदियों में डुपकी लगाते हैं और जहां इनका पावरानिक महत्व हैं वहीं हर त्योहार जीवन के बाठ एक दुसरे के साथ भाईचारे से रहने की प्रेणा बड़ी सहस्था से सिखा जाते हैं मैं आप सभी को 2019 की बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूं और आने वाले तिहवारों का आप भरपूर आनन उठाए इसकी कामना करता हूं इन उत्सवों पर ली गई फोटोज को सब के साथ शेयर करें ताकि भारत की विवित्ता और भारतिय संस्कृति की सुंदरता को हर कोई देख सके मेरे प्यारे देशवासियों हमारी संस्कृति में ऐसी चीजों की भरमार है जिन पर हम गर्व कर सकते हैं और पूरी दुनिया को अभिमान के साथ दिखा सकते हैं कि अरुनमें एक है कुम्ब मेला आपने कुम्ब के बारे में भूट कुछ सुना होगा है फिल्मों में भी उसकी भव्यता और विशालता के बारे में काफी कुछ देका होगा और ये सज भी है कुम का स्वरूप विराठ होता है जितना दिव्य उतना ही भव्य देश और दुनिया भर के लोग आते हैं और कुम्ब से जुड़ जाते हैं कुम्ब मेले में आस्ता और सद्धा का जन सागर उमरता है एक साथ एक जगह पर देश विदेश के लाखों करोडों लोग जुड़ते हैं कुम्ब की परंपरा हमारी महान सांसकूर्तिक विरासत से पुष्पित और पल्वित हुई है इस बार 15 जनवरी से प्रयाग राज में आयोजित होने जा रहा विश्व प्रसिद्ध कुम्ब मेला जिसकी शायद आप सब भी बहुत ही उत्सुक्ताग से प्रतिक्षा कर रहे होंगे कुम्ब मेले के लिए अभी से संत महात्माओं के पहुचने का सिलसिला प्रारंबी भी हो चुका है इसके वैश्विक महत्वक अंदाजा इसी से लग जाता है कि पिछले वर्स युनेसको ने कुम्ब मेले को इन टेंजेबल कल्चरल हरिटेज आप हुमेनिटी की सुची में चिन्नित किया है कुछ दिन पहले कई देशों के राजदूत ने कुम्ब की तैयारों को देखा वहाँ पर एक साथ कई देशों के राष्ट द्वज फैराए गए प्रयाग राजमा आयोजित हो रहे इस कुम्ब के मेले में डेड़ सो से भी अधिक देशों के लोगों के आने की संभावना है कुम्ब की दिविता से भारत की भविता पूरी दुनिया में अपना रंग बिखे देगी कुम्ब मेला सेल्फ डिस्कोरी का भी एक बड़ा माध्यम है जहां आने वाले हरव्यक्ति को अलग-अलग अनुभूती होती है साउसारिक चीजों को अध्यात्मिक नजरिय से देख तो जे रिते पियम मूदी ए मन की बात रैडियो ठकी लोको सुधी पहुशारी अनसाथेज आवनारा समय मा स्रद्धालों को इससे काफी सहायता मिलेगी इस बार कुम्भ में स्वच्छता पर भी काफी बल दिया जा रहा है आयोजन में स्रद्धा के साथ साथ सफाई भी रहेगी तो दूर दूर तक इसका अच्छा संदेश पहुँचेगा इस बार हर स्रद्धालू संगम में पवित्र स्नान के बाद अक्षयवट के पुन्य दर्शन भी कर सकेगा लोगों के आस्था का प्रती ये अक्षयवट सैक्ड़ों वर्सों से किले में बंद था जिससे स्रद्धालू चहा कर भी इसके दर्शन नहीं कर पाते थे अब अक्षयवट का द्वार सब के लिए खोल दिया गया है मेरा आप सबसे आग्रह है कि जब आप कुम जाएं तो कुम के अलग-अलग पहलू और तस्वीरें सोशल मीडिया पर अवश्य शैर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों को कुम में जाने की प्रेना मिले आध्यात्म का ये कुम्ब भारतिय दर्शन का महा कुम्ब बने आस्ता का ये कुम्ब राष्ट्रिय ता का भी महा कुम्ब बने राष्ट्रिय एकता का भी महा कुम्ब बने स्रध्धालूं का ये कुम्ब वैश्विक टूरिस्टों का भी महा कुम्ब बने कलात्मक्ता का ये कुम्ब स्रजन शक्तियों का भी महा कुम्ब बने मेरे प्यारे देश वास्यों 26 जन्वरी के गणतंत्र दिवस समारों को लेकर हम देश वास्यों के मन में बहुत